मैं मसीह मंथन चर्च दिल्ली से मधुबाला बोल रही हूँ। सबको जय मसीह की। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारे पुराने चर्च में जो गड़बड़ी शिक्षाओं की चल रही थी, वहाँ पर जिब्रिश बोली जाती थी, वहाँ उठा पटक होती थी, वहाँ बहुत कुछ होता था। लेकिन जब हमने पास्टर से कहा तो पास्टर ने कहा कि सिस्टर रहने दो, कहीं ऐसा ना हो ये लोग आना बंद कर दें। लेकिन हमारी मजबूरी थी कि हमें उस चर्च में जाना पड़ता था। उसके बाद लॉकडाउन में हम मेरे पास्टर ने मेरे को एक वीडियो भेजा और कहा कि इस वीडियो को ज़रूर देखना, क्योंकि ये बहुत अच्छे पास्टर हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं और बहुत पावरफुल हैं। हमारे घर में इनका आना जाना है। जब मैंने सोचा कि ये इतना कुछ बोल रहे हैं तो मुझे सुनना ज़रूरी है, तो मैंने जब जैसे ही उसको सुना तो वो पास्टर Daniel Raj जी का वीडियो था कोरोना वायरस के बारे में। और जब मैंने वो वीडियो देखा तो सचमुच मेरा तो एकदम दिमाग हिल गया ये सु, सुन के कि अभी तक तो हम जो कुछ भी देख रहे थे, जो कुछ भी सुन रहे थे, वो सिर्फ और सिर्फ कचरा था और कुछ भी नहीं था। असली शिक्षाएं मसीह की तो ये हैं जो आज मैंने सुनी है। मैंने उसी दिन निर्णय कर लिया कि आज के बाद मैं अब दोबारा उस कचरे को खाने कभी नहीं जाऊंगी, और सचमुच मैं नहीं गई। और मैंने बहुत सारी पास्टर Daniel Raj की वीडियो को सुना और सुनती रही और प्रभु में बढ़ती रही, उनकी सही और खरी शिक्षाओं में बढ़ती रही मैं। तो इसलिए मैं आप लोगों से भी कहना चाहती हूँ कि आप भी ये पुरानी शिक्षाओं को छोड़ दीजिए और जो मसीह की सही शिक्षाएं हैं, जो पौलुस की शिक्षाएं हैं, पतरस की शिक्षाएं हैं और पास्टर Daniel Raj जी की शिक्षाएं, जो बाइबल की शिक्षाएं, आप उन्हें अपनाइए। क्योंकि मैं बची हूँ और मेरे जैसे लाखों लोग बच गए हैं, तो मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी बच जाएं। और मैं आपको इनवाइट करती हूँ हमारे दिल्ली एमएमबी चर्च के लिए, आप ज़रूर वहाँ पर आइए और मसीह की सही शिक्षाओं को ग्रहण कीजिए। वहाँ के पास्टर सुरेंद्र जी बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। सबको जय मसीह की।